डे मैच भारत और वेस्टइंडीज़ के बीच में, जो कि किंगस्टन ओवल में ही होने वाला है। ये भी मैच barbados में ही देखने को आपको मिलेगा। पहले मैच में जिस तरीके से जीएल में हमारी टीम रैंक करी थी, सौ रैंक में आई है, उसी तरीके से इसमें भी हम रैंक करवाने वाले हैं। किस तरीके से प्रेडिक्शन और pitch report होने वाली, वीडियो पर आखिरी तक रुक करके आप लोग समझिए। सबसे पहले बात करेंगे दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की। सबसे पहले देख लेते हैं ये जो ग्राउंड है, ये जो पिच है, वेस्टइंडीज़ ने वही गलती करी जो टेस्ट मैच के पहले मैच में करी थी और स्पिन ट्रैक बनवाई थी। वैसे पहले यहाँ पर तय था कि तीन नंबर वाली पिच पर मैच होगा, लेकिन मैच हुई यहाँ पर चौथे नंबर वाली पिच पर। फिलहाल के लिए कोई बात नहीं, वेस्टइंडीज़ का जो ओवरऑल पिछले पाँच मैचों का परफॉर्मेंस रहा है वो काफ़ी ख़राब रहा है। वैसे एक मैच इसने जीते हैं और वो भी ओमान जैसी टीम के खिलाफ। बाकी के लगभग चार मैचों में इसे हार का सामना करना पड़ा, जिसमें स्कॉटलैंड, नीदरलैंड जैसी टीमों ने इसे हराया। वहीं बात करेंगे भारतीय टीम की, दो मैचों में हार जरूर मिली है और वो दोनों मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ था, जबकि वेस्टइंडीज़ के खिलाफ, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय टीम ने जीत हासिल करी ओवरऑल पिछले पाँच मैचों में। वहीं बात करेंगे ओवरऑल पिछले दस मैचों में दोनों टीम के परफॉर्मेंस की, तो भारतीय टीम ने लगातार कॉन्सिस्टेंट होकर लगातार नौ वनडे मैचों में वेस्टइंडीज़ के खिलाफ जीत हासिल करी। मामले में तो ठीक ठाक है भारतीय टीम का। वैसे ओवरऑल पिछले तीन मैचों में भी भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज़ के ऊपर जीत हासिल करी। सिर्फ एक जीत वेस्टइंडीज़ को मिला है पिछले दस वनडे मैचों में। वहीं बात करें अगर जो पिछला पहला वाला वनडे मैच देखते हैं तो इसमें थोड़ा सा देखा जाए पिच के बारे में तो तीन नंबर वाली पिच तय थी, लेकिन चार नंबर पर खेल खेला वहाँ पर हुआ था और उस पर स्पिन ट्रैक तैयार की गई थी। जिस तरीके से वेस्टइंडीज़ को खामियाजा भुगतना पड़ा, भारतीय टीम ने कुलदीप यादव खिला के बहुत सही किया, वो फॉर्म में वापसी कर चुके हैं। वैसे भी इस वनडे मैच से भी पहले भी उन्होंने जितने भी वनडे और टी ट्वेंटी खेले बहुत लाजवाब परफॉर्मेंस था। कुलदीप यादव का शानदार परफॉर्मेंस जारी रहा। वहीं बात करेंगे वेस्टइंडीज़ की तरफ से, मैंने आपको कहा था कि शे होप सबसे इंपॉर्टेंट ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं और वही यहाँ पर हुआ। शे होप ने सबसे बेहतर परफॉर्मेंस करके दिखाया। पहला आप मेरा pitch report का वीडियो देख सकते हैं। तो शे होप जो कि 45 ओवर में 43 रन बनाए, वहीं एलाई सिधांजे ने 18 में 22 बनाए थे। कुलदीप यादव 6 रन दे करके चार विकेट निकाला, दो मेडन ओवर भी डाला। रविंद्र जडेजा ने तीन विकेट निकाले। शुरुआत रविंद्र जडेजा ने करी। टॉप के जो बॉलर, टॉप के जो बैट्समैन थे वेस्टइंडीज टीम के, उनको आउट किया रविंद्र जडेजा ने और जो मिडिल ऑर्डर और लोअर ऑर्डर के बैट्समैन थे उसको कुलदीप ने निपटा दिया जल्दी जल्दी में। वहीं भारतीय टीम आराम से जीतती नजर आई और बाईस दशमलव पाँच ओवर में मैच फिनिश करके एक सौ अठारह रन चेस करके आराम से वापस आ गई। ईशान किशन ने शानदार बावन रन बनाए, वहीं सूर्य कुमार यादव ने उन्नीस रन बनाए। काफ़ी सारे लोगों ने विराट और रोहित शर्मा जैसे प्लेयर्स को कैप्टन लिया था, लेकिन मैंने हमेशा शुरू से ही मना किया कि आप वहां पर रिस्क न लें, आप नीचे मिडिल ऑर्डर में आइए, वहां पर अच्छा परफॉर्मेंस और जो ऑलराउंडर है वहां परफॉर्मेंस दीजिए। हाँ, आप एक टीम सेफ बना करके ग्रैंड लीग में लगा सकते हैं, पर सेफ टीम ये रहेगी कि एक एक्स्ट्रा दो एक्स्ट्रा टीम लगा करके आप मिडिल ऑर्डर के कैप्टन वाइस कैप्टन करके आप ऊपर जा सकते हैं। वहीं सूर्य कुमार यादव फिर से फेल हुए चार नंबर पर और 19 रन बना के आउट हुए। वहीं पर गुडाकेश मोटी, जिसके बारे में मैंने पहले ही प्रेडिक्शन किया था आप लोगों को, मेरा पिछला वीडियो आप देखिए पता चल जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर्स वेस्टइंडीज़ की तरफ से विकेट लेने के मामले में नजर आने वाला है। वहीं जयद सेल की बात करें तो इसने भी एक विकेट निकाले, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस। कार्टिया के बारे में भी मैंने बताया था, वो भी अच्छा परफॉर्मेंस करते नजर आए। वहीं वेस्टइंडीज़ ने ओवरऑल जो पिछले दस मैच खेले उसमें पाँच वनडे मैच जीती है, दो सौ उनचास का एवरेज है, तीन सौ का हाईएस्ट स्कोर, और वो भी ये मैच हार गई थी नीदरलैंड के खिलाफ, 114 लोएस्ट स्कोर। वहीं भारतीय टीम ने पिछले 10 वनडे मैच में से 8 मैच जीते हैं, सिर्फ 2 मैच हारी है, वो भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। वहीं 250 का एवरेज स्कोर, 390 का हाईएस्ट और 111 का लोएस्ट स्कोर है। ग्राउंड पर दोनों टीमों के ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो वेस्ट इंडीज ने यहाँ पर पाँच में से दस में से पाँच मैच जीते, एक सौ पंचानवे एवरेज स्कोर, तीन सौ एक हाईएस्ट, एक सौ चौदह लोएस्ट स्कोर। वहीं इंडिया की बात करें तो तीन में से दो मैच यहाँ पर जीत लिए, ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा और जो दोनों मैच यहाँ पर भारतीय टीम ने जीते वो दोनों चेस करते हुए जीते हैं। वहीं बात करेंगे किंगस्टन ओवल के ग्राउंड की तो बारिश होने के थोड़े बहुत चांस रहेंगे, जैसे कल के मैच में थोड़ा बहुत बूंदाबांदी देखने को मिला था, बस वैसे ही देखने को मिलेगा। मैच ठीक ठाक होगा, ओवरऑल पूरे अच्छे तरीके से मैच होने के चांसेस यहाँ पर रहेंगे, लेकिन ओवरकास्ट कंडीशन होने के भी चांस हैं क्योंकि बादल लगी रहेगी, बादल के कारण थोड़ा सा फास्ट बॉलर को मदद तो मिलेगा, लेकिन जिस पिच पर कल का मैच हुआ उस पिच पर तो बिल्कुल मैच नहीं होने वाला। ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखना चाहिए। ओवरऑल 30 वनडे मैचों में दो मैच बारिश के कारण यहाँ पर रद्द हुए, बाकी के जो 28 मैच रहे उसमें 33% टीमों ने पहले बल्लेबाजी करके जीत हासिल करी, बाकी के टीमों को 60% टीमों को यहाँ पर बाद में बल्लेबाजी करके जीत हासिल हुई है। वहीं बात करें इस ग्राउंड का जो एवरेज स्कोर है वो 211 का, जो कि पहले वनडे तक अगर देखा जाए तो 217 रनों का रहा था। वहीं सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर 180 का नजर आता है। हाईएस्ट टोटल यहाँ पर तीन जो कि इंग्लैंड वेस्ट इंडीज के टीम में बना था। वहीं आयरलैंड ने यहाँ पर सबसे छोटा स्कोर इक्यानवे का किया है और तीस ओवर में ऑल आउट हो गई थी। तो ये चीज़ें यहाँ देखने को मिली हैं। वैसे स्पिन और फास्ट बॉलिंग की बात करेंगे तो कल के मैच में जिस तरीके से रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव ने टोटल मिल करके यहाँ पर कितने सात विकेट निकाले थे, इससे काफ़ी कुछ यहाँ पर परसेंटेज में चेंजेस नजर आ रहा है। तो यहाँ पर स्पिन में टोटल पिछले 10 वनडे मैचों में बासठ विकेट लिया जो कि चौवालीस परसेंट बनता है। वहीं पेसर से यहाँ पर छप्पन परसेंट विकेट लिए जो कि यहाँ पर अस्सी विकेट निकाले हैं पिछले दस वनडे मैचों में। वैसे दोनों विकेट इस मैच में भी लेते नजर आएंगे आपको, रविंद्र जडेजा हो या फिर कुलदीप यादव हो। लेकिन अगर देखा जाए पिच के बारे में तो जो कल की पिच थी उससे थोड़ी सी डिफरेंट पिच देखने को मिलेगी। मतलब विकेट तो मिलेंगे भारतीय पेसर स्पिनर्स को, लेकिन उतने ज़्यादा नहीं जितने के सात विकेट मिल गए थे। तो आप ये उम्मीद मत कीजिएगा कि सात विकेट ही मिलेंगे, हाँ चार से पाँच विकेट स्पिनर्स को मिलेंगे। तो स्पिनर्स को ऐसे टीम में रखना है, पर कैप्टन वाइस कैप्टन का इस मैच में रिस्क मत लीजिएगा। हाँ रविंद्र जडेजा को एज ए ऑलराउंडर कैप्टन कर सकते हैं, पर कुलदीप यादव को वाइस कैप्टन ही कर सकते हैं, कैप्टन तो बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि वो ज़्यादा से ज़्यादा दो विकेट निकालेंगे और दो विकेट तो निकालना ही है उनको। उसके अलावा बात करेंगे यहाँ पर पिछले जो रिसेंटली तीन मैच इस वनडे मैच से पहले हुए थे उसमें वेस्ट इंडीज न्यूजीलैंड के बीच मैच हुआ था और उस मैच में देखा जाए तो पाँच विकेट से न्यूजीलैंड की टीम मैच जीत गई थी। उसके अलावा न्यूजीलैंड और वेस्टइंडीज के बीच में दूसरा वनडे हुआ था, वहां न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मैच जीता। ये मैच वैसे भी बारिश के कारण डीएलएस मेथड से रिजल्ट आया था। उसके अलावा पहला वनडे न्यूजीलैंड और वेस्टइंडीज के बीच में हुआ, वहां भी वेस्टइंडीज ने पाँच विकेट से मैच जीता। एक चीज़ कॉमन इसमें देखने को मिलेगी, दो बार यहाँ पर टीमें जो रही हैं वो ऑल आउट हुई हैं पहली इनिंग में। सेकेंड इनिंग में जो टीम ऑल आउट हुई वो सिर्फ एक बार, और वो वेस्ट इंडीज दूसरे वनडे मैच में आप देख रहे होंगे। वहीं दूसरे वनडे और जो पहला वनडे था वहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम पहली इनिंग में ऑल आउट हुई। और जो अभी रिसेंटली मैच हुआ है वेस्ट इंडीज और भारत के बीच में पहला वनडे, उसमें भी वेस्ट इंडीज की टीम पूरी ऑल आउट हुई पहली इनिंग में। मतलब पहली इनिंग में पिछले चार वनडे मैचों में तीन बार टीमें ऑल आउट हुई हैं, लेकिन सेकेंड इनिंग में सिर्फ एक बार ऑल आउट हुई और वो वेस्ट इंडीज की टीम थी जो कि उन्नीस अगस्त दो हज़ार बाईस को मैच हुआ था। अब इस मैच के लिए हम बात करेंगे कौन कौन सा खास प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हमारे लिए होने वाला है जिसे हम अपनी टीम में रख सकते हैं और वो अच्छा परफॉर्मेंस करके भी देने वाला है। ईशान किशन सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं यहाँ पर, ईशान किशन को आप टीम में कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन होने वाले हैं। ईशान किशन ने जो पिछले कुछ वनडे मैचेस खेले हैं उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और ये टॉप परफॉर्मेंस करने वाले प्लेयर्स रहे हैं इस वनडे मैच के लिए, जिसमें ईशान किशन से होप, अलाई सेथांजे, सूर्य कुमार यादव, ब्रेंडन किंग नजर आते हैं आपके। वहीं बॉलिंग में बात करें तो कुलदीप यादव ने चार विकेट निकाले, रविंद्र जडेजा ने तीन विकेट निकाले हैं और गुडाकेश मोटे दो विकेट, शार्दुल ने एक विकेट, हार्दिक पांड्या ने एक विकेट, उसके अलावा मुकेश को भी एक विकेट मिला अपने डेब्यू वनडे मैच में। और उसके अलावा एक और बॉलर है जो कार्टिया नाम से है, वेस्ट इंडीज का स्पिनर्स है, उसको भी एक विकेट मिला। तो इस तरीके से ये परफॉर्मेंस करते नजर आए। देखिए विकेट कीपर के तौर पर आप ईशान किशन के साथ भी जा सकते हैं और शे होप के साथ भी जा सकते हैं। जैसा कि आपको अनएक्सपेक्टेड चीज़ें देखने को मिली दूसरे मैच में चेस करते हुए, तो अगर ये चीज़ आपको ध्यान में रखना, अगर पहले बल्लेबाजी भारतीय टीम की आती तो रोहित और आपको शुभमन गिल की ही जोड़ी आपको नजर आएगी बल्लेबाजी करते ओपनिंग में, लेकिन अगर चेस करेगी तो वहाँ पर फिर अनवांटेड चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। तो विकेट कीपर के तौर पर मैच के सिचुएशन के हिसाब से आपको रखना है, लेकिन शे होप को आपको जरूर टीम में जगह देनी है। उसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़ के खेलने के चांस हो सकते हैं, हो सकता है शुभमन गिल को थोड़ा सा आराम यहाँ पर दिया जाए तो ऋतुराज गायकवाड़ के पास एक चांस बन सकता है मैच में खेलने के, क्योंकि यहाँ पर इनका परफॉर्मेंस जो लिस्ट ए मैच रहा बहुत लाजवाब। पिछले तीनों लिस्ट ए मैचों में सेंचुरी लगाई है और डबल सेंचुरी भी लगाई है। कैसी कार्टी की बात करें वेस्ट इंडीज की तरफ से ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है और इसको वापस ला सकती है वेस्ट इंडीज की टीम रोवमैन पॉवेल के जगह पर, ये चीज़ ध्यान रखना है। वहीं ब्रेंडन किंग की बात करें, विराट कोहली की बात करें तो विराट कोहली और ब्रेंडन किंग दोनों तो टीम में होने ही है। ब्रेंडन किंग भले ही इस मैच में पहले मैच में ना चले हो, लेकिन इस मैच में ये बंदा कम से कम चालीस से पैंतालीस रन आपको बना के देगा, तो इस वजह से ब्रेंडन किंग को जरूर टीम में रखना, ये मैं अभी बता दे रहा हूँ। और ट्रम्प प्लेयर वेस्ट इंडीज की तरफ से होने वाला है और जरूर से जरूर रखना, इस बात को आप लोग याद रखना। तो उसके अलावा बात करेंगे ऑलराउंडर के तौर पर हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, रेमारियो सेफर्ड को आपको जरूर टीम में रखना चाहिए। रविंद्र जडेजा की बात करेंगे, पिछले मैच में शानदार रहे, not out भी रहे, इन्होंने सोलह रन भी बनाए, वहीं विकेट भी लेते नजर आए। हार्दिक पांड्या स्ट्राइक बॉलर की भूमिका निभाएंगे तो विकेट तो चटकाते नजर आएंगे, नो डाउट, ठीक है। वहीं पर बात करेंगे इनके बल्लेबाजी की, तो बल्लेबाजी भी लगभग ठीक ठाक ही देखने को मिलेगी। रेमारियो सेफर्ड भी रन्स बनाने वाले हैं इस वनडे मैच में और विकेट भी लेते रहेंगे, तो इस वजह से ये तीनों ऑलराउंडर यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं। और उसके अलावा बात करेंगे हार्दिक पांड्या को, तो इस मैच में हार्दिक पांड्या को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं, रविंद्र जडेजा को कैप्टन कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में एक ये टीम बना करके आप डाल सकते हैं। उसके अलावा एक टीम अगर भारतीय बल्लेबाज पहले बल्लेबाजी करते हैं तो रोहित शर्मा को कैप्टन आप कर सकते हैं और वहीं पर विराट कोहली को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उसके अलावा गुडाकेश मोटिए, जो कि बॉलिंग के तौर पर बहुत ज़बरदस्त होने वाले हैं। पिछले तीनों वनडे मैचों में जो लिस्ट ए मैचेस खेले उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो इसको टीम में कर सकते हैं। कुलदीप यादव को भारतीय टीम की तरफ से आप कर सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होने वाले हैं। जयदेव उनादकट के खेलने के चांस रहेंगे, अगर जयदेव उनादकट आपको खेलते न नजर आए तो यहाँ पर आप शार्दुल ठाकुर को टीम में कीजिएगा, मुकेश को टीम में मत कीजिएगा। शार्दुल ठाकुर ग्रैंड लीग वाली टीम के लिए ज़्यादा बेटर नजर आएंगे। वहीं पर ओसाने थॉमस के खेलने के चांसेस रहेंगे इस मैच में, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ की जो फास्ट बॉलिंग रही वो थोड़ी सी निराशाजनक रही, स्पिनर्स ने जरूर विकेट निकाले, तो इनको यहाँ पर टीम में ला सकती है और परफॉर्मेंस करते नजर आ सकते हैं। हेड टू हेड की टीम में आप विराट कोहली को कैप्टन कर सकते हैं, उसके अलावा आप शिव होप को वाइस कैप्टन कर सकते हैं इस मैच के लिए, और वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। ब्रैंडन किंग भी आपके पास एक ऑप्शन होंगे जो ग्रैंड लीग वाली आपकी टीम होगी वहाँ पर वाइस कैप्टन के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना। इस पिच जो पिच होने वाली है इस पिच पर भी आपको उछाल बाउंस देखने को मिलेगी, शुरुआत में विकेट गिरते हुए नजर आएंगे, सारी चीज़ें होंगी। भारतीय टीम अगर बल्लेबाजी करती है तो शुरुआत में दस ओवर में सिर्फ एक विकेट गिरेगा, वो रोहित का भी हो सकता है या फिर शुभमन गिल का भी हो सकता है। वैसे शुभमन गिल खेलते हैं या नहीं खेलते हैं इस पर सस्पेंस है, हो सकता है ऋतुराज गायकवाड़ आपको खेलते नजर आए, तो ऋतुराज गायकवाड़ को लेकर के आप चांस ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है और पहले वनडे में जिस तरीके से खेल हुआ कुछ उस तरीके से यहाँ भी देखने को मिल सकता है आपको। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रख करके टीम लगानी है, बनानी है। बाकी जो भी अपडेट मिलेगा वो अपडेट हम आप लोगों को टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करेंगे, साथ ही साथ मैं लाइव मैच लेकर के आऊँगा मैच शुरू होने से एक घंटे पहले छः बजे से, तो वो आपको वहाँ भी मैं सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगा किस तरीके से मैच होने वाला है। फिलहाल के लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। जय।